Hello students, this is the video number four of capacitor. Okay बेटा, तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे heat dissipated in charging of a parallel plate capacitor. इसकी प्रॉब्लम हमने आपको खूब कराए हैं, आपने देखा है। अब बेटा हम लोग क्या है कि जो आपके पीडीएफ में है उसको हम लोग एक्सप्लेन कर देते हैं। आपको पता है एक हमारे पास एक अनचार्ज CAPACITOR है, इसको हमने क्या है वी वोल्ट की बैटरी से इसको हमने कनेक्ट कर दिया। जैसे ही इसको आप यहाँ कनेक्ट करोगे, ठीक है बेटा जी, वैसे क्या है आ, ये बैटरी क्या करेगी, यहाँ से चार्ज को तोड़ेगी, पॉजिटिव चार्ज को यहाँ से तोड़ेगी और इस प्लेट को देगी पॉजिटिव चार्ज और इसको देगी नेगेटिव चार्ज। या तो ये कह सकते हो कि यहाँ से क्या है इलेक्ट्रॉन को यहाँ से तोड़ेगी, क्योंकि पॉजिटिव क्या करता है इलेक्ट्रॉन को तोड़ेगा, तोड़ करके इस प्लेट को देगा और यहाँ आ जाएगा पॉजिटिव, यहाँ आ जाएगा नेगेटिव। आप दोनों तरीके से कह सकते हो। तो अक्सर हम क्या लेके चलेंगे कि जो नेगेटिव वाली प्लेट से क्या टूटेगा, क्योंकि नेगेटिव किसको तोड़ता है, पॉजिटिव को तोड़ता है। तो यहाँ से पॉजिटिव चार्ज को तोड़ेगा नेगेटिव और ले जा करके यहाँ इसको देगा, तो यहाँ पर आ जाएगा पॉजिटिव, यहाँ तक आएगा नेगेटिव, और ये तब तक चलता रहेगा जब तक कि इसका पोटेंशियल इसके बराबर ना हो जाए। ठीक है बेटा जी, मान लीजिए फाइनली जो है इस पर जो चार्ज आया वो प्लस क्यू चार्ज आ गया, इस पर जो आया वो माइनस क्यू चार्ज आ गया। तो यहाँ से कितना चार्ज तोड़ा गया, क्यू चार्ज यहाँ से तोड़ लिया गया और इसी को क्यू चार्ज ट्रांसफ़र कर दिया गया। ये काम किसने किया, बैटरी ने किया। ठीक है बेटा जी, तो आप बताइए कि ये तो बैटरी ने वर्क कर दिया, अब फाइनली इसका पोटेंशियल we के बराबर हो गया। ओके, तो अब चार्ज का फ्लो रुक जाएगा, ये तो मैं पहले बता चुका हूँ आपको। तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि work done by the battery क्या हुआ, तो बैटरी कितना चार्ज तोड़ के लेके आ रही है, क्यू चार्ज तोड़ के लेके आ रही है। बैटरी से कितना चार्ज पास हुआ, क्यू चार्ज है। क्यू की वैल्यू क्या होगी बेटा जी, ये होगा सी इंटू वी के बराबर। कैपेसिटी क्या है, सी है। पोटेंशियल क्या है इसका, वी है। तो चार्ज कितना बना, सी इंटू वी ना, क्यू कितना आया, सी इंटू वी आया। तो work done by the battery क्या होता है बेटा जी, जो चार्ज बैटरी से फ्लो कर रहा है वो चार्ज इंटू बैटरी का voltage C into V square हो गया। ठीक है बेटा जी, आप कहोगे अगर मैं पूछूँ आपसे कि अब एनर्जी कितना स्टोर्ड है इसके अंदर, एनर्जी स्टोर्ड इन CAPACITOR कितना है बेटा जी, ये आपका एनर्जी स्टोर्ड है one upon two C V square, ये एनर्जी स्टोर्ड है। अब बताइए बैटरी ने वर्क कितना किया, बैटरी ने वर्क किया सी वी स्क्वायर, और एनर्जी कितनी स्टोर्ड हुई, one upon two C V square. तो जो बैटरी ने वर्क किया वही एनर्जी CAPACITOR के अंदर स्टोर होनी चाहिए थी सी वी स्क्वायर, क्योंकि वर्क ही तो स्टोर होगा, लेकिन वो स्टोर नहीं हुआ। क्या इसका मतलब हुआ, तो कितना, तो इसका मतलब कि इसका मतलब कि अगर दोनों का डिफरेंस निकालें, वर्क डन जो किया गया उतना स्टोर नहीं हुआ। तो law of conservation of energy से कि जो वर्क डन किया गया बैटरी का और जो स्टोर्ड एनर्जी है one upon two C V square, यही तो आपका हीट लॉस होगी, हीट डिसिपेटेड होगा ये, तो कितना होगा ये देखिए, आप कहोगे सर यहाँ पर सी वी स्क्वायर है, ये बैटरी ने काम किया, minus one upon two C V square ये स्टोर हुआ है, तो आप कहोगे one upon two C V square जो है हीट में डिसिपेट हो गया। इसका मतलब जो हीट डिसिपेटेड आपकी निकल के आई, हीट डिसिपेटेड है ना, वो कितना है one upon two C V square. इसका मतलब कि CAPACITOR के अंदर जो एनर्जी स्टोर हुई वो सिर्फ फिफ्टी परसेंट हुई और फिफ्टी परसेंट एनर्जी लॉस हो गई in the form of heat, ठीक है ना, जूल हीटिंग इफेक्ट कहते हैं उसको, हीट के फॉर्म में निकल के बाहर चली गई, मतलब फिफ्टी परसेंट ही एनर्जी स्टोर हो पा रही है। I think मेरी बात आप समझ गए, ठीक है। इसको मैं एक्सप्लेन भी किया हूँ, यहाँ पर देखो स्लाइड में हमने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है, तो इसको आप लोग रीड कर लेना, बात वही है, ठीक है बेटा जी। और सारे फार्मूले हमने आपको बनाए हुए हैं कि, अ, फार्मूला कैसे बनेगा, उसको भी मैंने पॉइंट आउट किया है। यहाँ पर लिखा है ना, heat loss equal to work done by the battery minus E energy final minus energy initial. ये सब मैं आपको प्रॉब्लम में एक्सप्लेन करके प्रॉब्लम करा चुका हूँ, ठीक है बेटा जी। ओके, अब बेटा अगले कॉन्सेप्ट में हमें पढ़ना है कि force between the parallel plates capacitor. देखो ये आपके पास एक पैरेलल प्लेट है, इस पर इनर फेस पे चार्ज आपका मान लीजिए डिस्ट्रीब्यूट है, इसको आपने प्लस क्यू ले लिया, यहाँ पर आपने माइनस क्यू ले लिया, एक्स प्लेट है, ये वाई प्लेट है, इनके बीच का डिस्टेंस डी है। तो आप कहोगे सर ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है, तो क्या पॉजिटिव प्लेट नेगेटिव प्लेट को अपनी तरफ करेगा अट्रैक्ट? कहोगे सर बिल्कुल करेगा अट्रैक्ट। तो पॉजिटिव प्लेट को नेगेटिव प्लेट को पॉजिटिव अपनी तरफ करेगा अट्रैक्ट और पॉजिटिव को नेगेटिव अपनी तरफ करेगा अट्रैक्ट। तो बताइए वही हमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन निकालना है, ठीक है बेटा जी, वही हमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन निकालना, तो हम कैसे निकालेंगे, वन बाई वन करके देखते हैं। तो यहाँ आपने कहा कि ये इसको करेगा अट्रैक्ट, यहाँ इसको करेगा ये अट्रैक्ट, ठीक है ना। मान लो अब पॉजिटिव प्लेट क्या कर रहा है, वाई को अट्रैक्ट करने वाला है, तो किससे करेगा? अब पॉजिटिव प्लेट जो अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड, फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है क्यू इंटू ई। तो पॉजिटिव प्लेट अपनी जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगा उसी इलेक्ट्रिक फील्ड से नेगेटिव वाली प्लेट को करेगा अट्रैक्ट। देखो इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो होता है E equal to sigma upon epsilon naught, लेकिन ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये दोनों प्लेट को, इन दोनों पॉजिटिव का और नेगेटिव का मिलाकर इलेक्ट्रिक फील्ड है। लेकिन जब पॉजिटिव प्लेट नेगेटिव प्लेट को अपनी तरफ करेगी अट्रैक्ट, तो पॉजिटिव प्लेट जो है अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड इस पे लगा करके अट्रैक्ट करेगी, अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड, दोनों का सम नहीं होगा। मतलब आप कहोगे सर अगर इस प्लेट को, इस प्लेट को पॉजिटिव प्लेट से अट्रैक्ट होना है तो पॉजिटिव प्लेट इस पर फील्ड लगाएगी, कौन सी फील्ड लगाएगी, पॉजिटिव प्लेट अकेली कितना लगाएगी, sigma upon two epsilon naught. ये किसकी इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये पॉजिटिव प्लेट की इलेक्ट्रिक फील्ड है। क्या इसी इलेक्ट्रिक फील्ड से इसको करेगी अट्रैक्ट? आप कहोगे यस, अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड से अट्रैक्ट करेगी। तो आप कहोगे कि, अ, electric field only due to plate X, electric field only due to plate X, सिर्फ अकेले जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनाएगी वो क्या होगी बेटा जी, वो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है एक्स की क्या होगी, sigma upon two epsilon naught होगी, क्योंकि अपने ही इलेक्ट्रिक फील्ड से इसको अट्रैक्ट करने वाली है और हर पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड सेम होगी, इसलिए इस नेगेटिव प्लेट पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड लगने वाला है पॉजिटिव प्लेट की, वो सिग्मा अपॉन क्या लगने वाला है, टू एप्सिलॉन नॉट। तो अब बताइए, अब बेटा हम लोग क्या देखेंगे, attractive force on Y due to X, मतलब इस वाई पर जो अट्रैक्टिव फोर्स है जो एक्स प्लेट लगा रहा है वो कितना लगा रहा है। तो एक्स प्लेट की अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, sigma upon two epsilon naught, और वाई प्लेट पर चार्ज कितना है, क्यू है, तो फोर्स क्या बन जाएगा, फोर्स इक्वल टू क्या होगा, ये होता है फार्मूला होता है क्यू इंटू ई होता है बेटा जी। और अगर हम, अ, force on Y due to X निकाल रहे हैं तो आप यहाँ पर किसकी इलेक्ट्रिक फील्ड लिखोगे, एक्स की इलेक्ट्रिक फील्ड लिखोगे, क्योंकि एक्स किस पर फोर्स लग रहा है, वाई पर लगा कौन रहा है, एक्स वाली प्लेट, तो एक्स वाली प्लेट का इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। तो यहाँ पर क्या फार्मूला बन जाएगा देखो आपका, कि force on Y due to X equal to charge कितना है क्यू इंटू इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है sigma upon two epsilon naught. ठीक है बेटा जी। और सिग्मा की वैल्यू क्या होती है, क्यू अपॉन ए होती है, तो Q into Q upon two A epsilon naught, और क्यू हो जाएगा तुम्हारा क्यू स्क्वायर हो जाएगा Q square upon two A epsilon naught. तो ये फोर्स ऑन क्या हो गया, वाई ड्यू टू एक्स कितना हो गया, Q square upon two E epsilon naught. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग हमेशा याद रखना। और इतना ही फोर्स क्या है, इतना ही, इतना ही फोर्स कौन लगाएगा, फोर्स ऑन क्या होगा, एक्स ड्यू टू वाई, क्योंकि वाई भी इलेक्ट्रिक फील्ड अपना कितना बनाएगा, इतना ही बनाएगा और अपनी तरफ बनाएगा। तो वाई प्लेट ने जो अपनी इलेक्ट्रिक फील्ड बनाई है एक्स प्लेट पर, वो कितनी बनाई है, sigma upon two epsilon naught, उसी से इसको अपनी तरफ खींचेगी, तो फोर्स तो बराबर आने वाला है मैग्नीट्यूड में, क्यू स्क्वायर अपॉन क्या है, टू ए एप्सिलॉन नॉट. तो दोनों फोर्सेस, दोनों प्लेट एक दूसरे को इक्वली फोर्स से अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं, बट उनकी डायरेक्शन क्या होगी, अपोजिट होगी। फार्मूला क्या लगाना था, क्यू इंटू ई, उससे आपका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन निकल के आ जाता। I think मेरी बात आप समझ में आए, ठीक है बेटा। ये the force of attraction between two plates आपने निकाल लिया, ठीक है। अब बेटा हमको पढ़ना है कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर्स। आपके पास बहुत सारे कैपेसिटर्स हैं, जैसे मान लीजिए आपके पास, आपके पास एक डिवाइस है, उस डिवाइस में मान लो आपको टेन माइक्रोफैरेड का capacitor लगाना है, तभी वो काम करेगी, ठीक है बेटा जी। तो अगर आपके पास एक सिंगल टेन माइक्रोफैरेड का capacitor नहीं है और आपके पास छोटी-छोटी वैल्यू का capacitor है, एक माइक्रोफैरेड है, टू माइक्रोफैरेड है, थ्री माइक्रोफैरेड है, इसी प्रकार से आपके पास, इसी प्रकार से बल्क में बहुत सारे कैपेसिटर्स हैं, तो आपको क्या करना होगा कि कुछ capacitor को लेकर के आपस में इस तरीके से कंबाइन करना होगा कि तो उनका नेट इफेक्ट हो, ठीक है ना। अगर आपको चाहिए मान लो टेन माइक्रोफैरेड का, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एक डिवाइस है, उस डिवाइस को चाहिए टेन माइक्रोफैरेड का capacitor चाहिए और आपके पास सिंगल टेन माइक्रोफैरेड का capacitor नहीं है और आपके पास एक माइक्रोफैरेड और दो माइक्रोफैरेड के बहुत सारे capacitor रखे हुए हैं बल्क में। अब डिवाइस में क्या चाहिए? डिवाइस में चाहिए टेन माइक्रोफैरेड का capacitor. तो आप उन्हीं एक और दो जो आपकी एक माइक्रोफैरेड है, टू माइक्रोफैरेड है, इन्हीं को मिला करके, यही तो आपके पास है, तो आप इन्हीं में से लेकर के capacitor को एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाओगे जिस कॉम्बिनेशन का जो इफेक्ट है, जिसका इम्पैक्ट है, जिसका इफेक्ट जो है वो टेन माइक्रोफैरेड के बराबर हो जाए। तो उस सर्किट में आप जो है उस कॉम्बिनेशन को लगा दोगे, वो सर्किट काम, काम करने लगेगी। अगर आपके पास जो टेन माइक्रोफैरेड का capacitor कहीं से आ गया, उसको लगाओगे तब भी सर्किट आपका वैसे ही काम करेगी जैसे आपने ग्रुप में लगाया है, लेकिन वो कॉम्बिनेशन आपको आना चाहिए किस प्रकार से कंबाइन करना है, जिससे कि जो कॉम्बिनेशन है उसका टेन माइक्रो इफेक्ट का ही, इफेक्ट का मतलब क्या हुआ कि जो टेन माइक्रोफैरेड में सिंगल जो था उसमें जो एनर्जी स्टोर होगी वही एनर्जी जो है इस कॉम्बिनेशन में भी स्टोर होने वाली है, क्योंकि आपने कॉम्बिनेशन ऐसा बनाया है कि वो कॉम्बिनेशन का जो इफेक्ट है वो टेन माइक्रोफैरेड के बराबर होगा। तो इस प्रकार से हम करते हैं, इसको कॉम्बिनेशन बोलते हैं। इसीलिए प्रकार हम जो है कि ग्रुपिंग करते हैं capacitor की, आपस में उनको कनेक्ट करते हैं। तो वही मैंने कहा कि मान लो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपके पास बहुत सारे capacitor हैं, वन टू थ्री फोर, हमने रैंडम तरीके से उसको ग्रुपिंग कर दिया है। इसके बाद हमको देखना है कि टर्मिनल ए और बी के बीच में जो इसका नेट इफेक्ट है वो कितना है, क्योंकि डिवाइस में लगाना है तो ए और बी को ही जोड़ना पड़ेगा ना। तो क्या करेंगे, इसको हम कंबाइन करके बना देंगे सी इक्विवेलेंट। क्या कर देंगे, सी मतलब ग्रुपिंग करेंगे, सबका निकालेंगे सी इक्विवेलेंट। तो जो एनर्जी ये स्टोर करेगा वही एनर्जी ये भी स्टोर करेगा। तो अगर हमको ये चाहिए, हमको ये चाहिए, हमारे पास सिंगल नहीं है ये, हमारे पास छोटे-छोटे capacitor है, तो उनको ग्रुप में ला करके हम कंबाइन कर सकते हैं, उसे बोलते हैं ग्रुपिंग ऑफ कैपेसिटर्स। ठीक है बेटा जी।
जैसे मान लीजिए आपने क्या किया, आपने इसको बैटरी से, जब मान लीजिए आपने इसको बैटरी से ऐसे जोड़ दिया, यहाँ पर पॉजिटिव, यहाँ पर इसको आपने बैटरी से जोड़ दिया, ठीक है ना, ये वी वोल्ट की बैटरी है, तो इसको आप इसको भी आप जोड़ दिया बैटरी से। क्या आपको पता है कि बैटरी यहाँ भी वी वोल्ट है, जो काम ये ग्रुप कर रहा है वही काम ये भी करेगा। अगर मान लो कि यहाँ से क्या है, यहाँ से बैटरी ने मान लीजिए यहाँ से पॉजिटिव चार्ज तोड़ा, यहाँ मान लो यहाँ से डी क्यू चार्ज यहाँ से तोड़ा इसने, यहाँ से डेल्टा क्यू चार्ज इसने तोड़ा, मान लो बैटरी ने क्या है यहाँ से डेल्टा क्यू चार्ज तोड़ करके इस वाली प्लेट को दिया, ठीक है ना। तो इस सिस्टम में भी क्या होगा, डेल्टा क्यू ही चार्ज टूटेगा और यहाँ से टूट कर जाएगा, यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में होगा डिपॉजिट। जो फिनोमेना यहाँ, जो फिनोमेना यहाँ हो रहा है वही फिनोमेना यहाँ भी होगा, ठीक है बेटा जी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको समझो ध्यान से कि ग्रुपिंग ऑफ कैपेसिटर्स, सारे ग्रुप में होंगे, सबको इकट्ठा करके हम बना देंगे सी इक्विवेलेंट, और सी इक्विवेलेंट का वही इफेक्ट होगा जो पूरे ग्रुप का हो रहा है, ठीक है बेटा जी। तो इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, बड़ा इंपॉर्टेंट है जो आपके पास सीरीज कॉम्बिनेशन और पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो हम लोग पढ़ेंगे क्या है सीरीज कॉम्बिनेशन, जो इंपॉर्टेंट आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है। मान लीजिए हमारे पास तीन अनचार्ज CAPACITOR हैं, C one, C two, C three, सबकी कैपेसिटी आपको दी गई है, ये सब अनचार्ज हैं। आपने बैटरी लगा दिया तो बैटरी क्या करेगी, बैटरी जो है कि बैटरी चार्ज को तोड़ती है एक तरफ से और दूसरी से सप्लाई करती है। मान लो इस प्लेट से बैटरी ने क्या है चार्ज को तोड़ा, पॉजिटिव चार्ज यहाँ से तोड़ेगी क्योंकि नेगेटिव लगाना है यहाँ पर, तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ से तोड़ेगी। मान लो यहाँ से उसने क्या किया, क्यू चार्ज उसने तोड़ा और तोड़ करके यहाँ सप्लाई किया, और इसको कितना चार्ज दे दिया बताइए, इसको यहाँ से क्यू चार्ज यहाँ से चला गया, तो अब इसको मिल जाएगा पॉजिटिव क्यू चार्ज यहाँ मिल जाएगा इसको, इस वाली प्लेट को पॉजिटिव क्यू चार्ज मिल गया, और यहाँ से चार्ज टूट कर गया है पॉजिटिव चार्ज, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा माइनस क्यू चार्ज आ गया। तो सबसे जो जिस प्लेट से बैटरी कनेक्ट है, मतलब साइड्स वाली प्लेट से जो बैटरी कनेक्ट है उस पर तो चार्ज आप इजीली लिख सकते हो। फाइनली इस पर कितना आ गया, माइनस क्यू चार्ज, इस पर आ गया प्लस क्यू चार्ज। बैटरी ने एक वर्क किया आपका, ठीक है बेटा जी। अब देखते हैं जो अंदर वाली प्लेट्स हैं उस पर कितने चार्जेस आएंगे। तो अंदर वाली प्लेट्स पर चार्जेस हम खुद डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कैसे, अगर इस पर प्लस क्यू आया और इसी के साथ ये कनेक्ट है तो आपको पता है कि जो CAPACITOR होते हैं दोनों प्लेट पर चार्जेस का मैग्नीट्यूड सेम होता है बट अपोजिट होता है, तो आपको सर इस पर माइनस क्यू आएगा। अब देखो ये दोनों प्लेट आपस में जुड़े हुए हैं, ये वाली ये वाली प्लेट और ये वाली प्लेट, तो इस पर माइनस क्यू आया तो इस पर क्या आ जाएगा बेटा जी, इस पर प्लस क्यू आ जाएगा। और अगर इस पर प्लस क्यू आया तो इस पर क्या आ जाएगा, माइनस क्यू आ जाएगा, और इस पर माइनस क्यू आया तो इस पर क्या आ जाएगा, प्लस क्यू आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग जो है कि CAPACITOR पर चार्ज को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, याद रखना। पहले क्या कर लेना, बैटरी से जो जो प्लेट डायरेक्ट बैटरी से कनेक्टेड हैं, जो नेगेटिव से कनेक्टेड है उस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, और जो पॉजिटिव से कनेक्टेड उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसके बाद जो बीच वाली प्लेट्स हैं उनमें हम क्या अपने मन से ही रीडिस्ट्रीब्यूशन कर सकते हैं, एक प्लेट पर पॉजिटिव दूसरे पर नेगेटिव।
तीसरे पर पॉजिटिव, चौथे पर नेगेटिव। इस प्रकार से अंदर के चार्जेस को हम रीअरेंज कर सकते हैं। ठीक है बेटा जी, इस प्रकार से यहाँ पर चार्जेस रीअरेंज हो गए। ठीक है ना। अब क्या यहाँ पर क्यू चार्ज, सबका चार्ज सेम है और चार्ज का फ्लो रुक गया, क्यों? क्योंकि भाई देखिए चार्जेस यहाँ पर क्या है, इसका पोटेंशियल वी वन है, इसका पोटेंशियल we to है, इसका पोटेंशियल we three है। लेकिन जब तीनों को सम करोगे तो नेट पोटेंशियल वी के बराबर आएगा, क्योंकि चार्ज का फ्लो तो तभी रुकेगा जब पूरा का पूरे सिस्टम का जो ये आप, आपने पूरा का पूरा सिस्टम लिया है, पूरे पूरे कॉम्बिनेशन का पोटेंशियल वी के बराबर हो जाए। बैटरी चार्ज को तोड़ना तभी बंद करती है जब उससे कनेक्टेड जो सिस्टम है उसका पोटेंशियल बैटरी के बराबर हो, तो चार्ज तोड़ना बंद कर देती है वो। I think मेरी बात आप समझ गए। अलग अलग CAPACITOR यहाँ पर हैं, पोटेंशियल उनका अलग अलग है, लेकिन उनका सम करेंगे तो वो वी के बराबर आएगा। ऐसे कॉम्बिनेशन को बोलते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। याद रखिएगा कि in series combination of capacitor always charges on all capacitors remains equal. सारे CAPACITOR पर चार्जेस सेम होंगे, equal in the steady state. जैसे स्टडी स्टेट आने का मतलब क्या हुआ कि पोटेंशियल सिस्टम का पोटेंशियल जो कॉम्बिनेशन उसका पूरा का पूरा पोटेंशियल और बैटरी का पोटेंशियल बराबर हो जाता है, उसे बोलते हैं स्टडी स्टेट। ठीक है बेटा जी। इसके बाद आप कहोगे if capacitor were initially uncharged, पहले क्या था वो अनचार्ज था, बाद में चार्ज होकर के वो स्टडी स्टेट में आ गया है, तब जाकर के सारे के सारे CAPACITOR पर चार्जेस क्या होंगे, इक्वल होंगे। आपने कहा कि सीरीज कॉम्बिनेशन जब भी बनाओगे तो charges are equal in all plates of capacitors. ठीक है बेटा जी, बस आपका कॉन्सेप्ट क्लियर। आपको पता है कि अगर हम देखा जाए तो बैटरी का पोटेंशियल, चार्ज का फ्लो होना रुक गया अगर, तो बैटरी का पोटेंशियल क्या हो जाएगा, बैटरी का पोटेंशियल वी इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा जी, V one plus V two plus V three हो जाएगा। ठीक है बेटा जी, कोई दिक्कत की बात तो नहीं इसमें है। अच्छा, अगर आपने कहा कि सर इसको हमने क्या किया, पहले आप ऐसे कर लो इसको, हमने कहा कि सर यहाँ पे, अब बेटा मैं ये आपसे बना कहना चाहता हूँ कि मान लो आपने क्या किया, तीनों को कंबाइन कर लिया और तीनों को कंबाइन किया, आपका आ गया सी इक्विवेलेंट आ गया। अब सी इक्विवेलेंट आ गया तो आपको ये पता नहीं है आपकी आप कैसे आपने C one C two C three आपने कैसे इसको कंबाइन किया ये नहीं पता, बस आपने कंबाइन कर दिया, कॉम्बिनेशन से जो रिजल्ट आया वो सी इक्विवेलेंट के बराबर आया। ठीक है ना। तो अगर सी इक्विवेलेंट को हम पोटेंशियल we से क्या करें, करेंगे कनेक्ट, तो वही काम यहाँ भी होगा जो काम यहाँ हो रहा है, क्योंकि इसका पूरा का पूरा जो नेट इफेक्ट है वो क्या है, सी इक्विवेलेंट है। यहाँ से कितना चार्ज टूटा था, माइनस क्यू चार्ज टूट करके इस पर, यहाँ पर से प्लस क्यू चार्ज टूट करके इस पर आया था, तो यहाँ से भी प्लस क्यू चार्ज टूटेगा और इस पर आएगा। और ये पूरा का पूरा सिस्टम क्या है, ये पूरा का पूरा सिस्टम जो सी इक्विवेलेंट है वो इसी के कॉम्बिनेशन के बराबर है, इसीलिए मैंने इसको क्या एरो से दिखा दिया है, इसको इस, मैंने इसमें कन्वर्ट कर दिया। ठीक है बेटा जी।
तो अब बताइए इस वाले डायग्राम की बात कर लेते हैं। इस वाले डायग्राम की बात अगर कर लेते हैं तो भाई जो वी हमारा बैटरी है, we equal to क्या है, we equal to हमारा है V one plus V two अब प्लस वी थ्री, ठीक है ना। अब बताओ इसका पोटेंशियल यहाँ कितना होगा, वी होगा, इसका तो पोटेंशियल we होगा बेटा ना, ठीक। तो बताइए हम वी को यहाँ से निकाल लेंगे, वी क्या होगा बेटा जी, अगर आपको वी निकालना हो तो वी क्या होगा, देखो पहले आप we one we to लिख लेते हैं हम लोग। V one V equal to क्या होगा, we one कितना होगा यहाँ से निकालेंगे, क्या होगा, अगर ये we one है, इसकी कैपेसिटी क्या है, सी वन है, चार्ज क्या है, क्यू है, तो we one क्या होता है बेटा जी, अगर आपको we one निकालना है तो कैसे निकालोगे, Q upon C one, Q upon क्या होगा, C one, charge upon capacitance आपका we one आ जाएगा, तो ये आ जाएगा क्यू अपॉन सी वन आ जाएगा। अब प्लस ये क्यू टू अपॉन क्या आएगा, सी टू आ जाएगा, अब plus Q three upon C three आ जाएगा। भाई चार्ज अपॉन क्या होगा, कैपेसिटेंस आपका पोटेंशियल देगा, इसका पोटेंशियल we one है तो चार्ज अपॉन कैपेसिटेंस आपका we one आ जाएगा, चार्ज अपॉन कैपेसिटेंस आपका क्या आ जाएगा, अच्छा तीनों पे चार्ज सेम है ना, तीनों पे चार्ज सेम है तो हम चार्ज को सेम ही लिखेंगे। कैसे, देखो Q upon C one plus Q upon C two plus Q upon C three, ठीक है ना। ये we one potential, ये we two potential, we three, तीनों को सम करेंगे वी के बराबर आएगा। और वी को आप यहाँ से निकाल सकते हो, यहाँ से वी कितना होगा सर्किट से देखो, आपका ये होगा क्यू, चार्ज तो आपका क्यू है, लेकिन जो कैपेसिटेंस है वो सी इक्विवेलेंट के बराबर है, तो यहाँ पर वी कह सकते हो आप, ये आपका कितना है, क्यू है, तो यहाँ से वी क्या लिख सकते हो, वी आपका हो जाएगा, वी पर भी क्यू आया और क्यू अपॉन ये क्या है, सी इक्विवेलेंट है, है ना वी, और ये क्या है, Q upon C one plus Q upon C two plus Q upon C three, तो क्यू से क्यू यहाँ से कट गया ऐसे बेटा जी, तो आपका जो वन अपॉन सी इक्विवेलेंट आया वो कितना है बेटा जी, one upon C one plus one upon C two plus one upon C three, ये आपका इक्विवेलेंट आ गया, वन अपॉन सी इक्विवेलेंट आया बेटा जी। तो सी इक्विवेलेंट निकालना है तो आपको इसको रिवर्स करना पड़ेगा, सॉल्व करके इसको उल्टा रिवर्स कर देना पड़ेगा, तो आपका सी इक्विवेलेंट आ जाएगा। मतलब जो फार्मूला आपने निकाला वन अपॉन सी इक्विवेलेंट का, ये निकाला, ठीक है बेटा जी। रेजिस्टेंस में इसका उल्टा होता है, जब आपका रेजिस्टेंस जो है सीरीज में होता है तो R one plus R two plus R three, और रेजिस्टेंस जब आपका होता है पैरेलल में तो one upon R one plus one upon R two plus one upon R three चलेगा। लेकिन in case of capacitor resistance का आपका उल्टा होगा, ठीक है बेटा जी। तो आप कहोगे जब अगर सीरीज कॉम्बिनेशन है, ये कौन सा कॉम्बिनेशन है, ये आपका सीरीज कॉम्बिनेशन है, सीरीज कॉम्बिनेशन है, तो इसमें क्या होगा formula, one upon C equivalent equal to क्या होगा, one upon C one plus one upon C two plus one upon C three, ठीक है बेटा जी। मान लो अगर आपके पास एन कैपेसिटर्स हैं तो क्या होगा, अगर एन CAPACITOR जो है सीरीज में कनेक्टेड है, है ना, तो क्या होगा आपका one upon C equivalent equal to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three up to dot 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 one upon C N. जितने भी CAPACITOR हैं वन अपॉन के फॉर्म में चलेंगे और सबको सॉल्व करने के बाद आप वन अपॉन सी इक्विवेलेंट मत छोड़ देना, आपको निकालना है सी इक्विवेलेंट, तो आपको रेसिप्रोकल करके ही आंसर आपको मिलेगा। ठीक है बेटा जी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अगर मान लीजिए आपके पास जो अगर सिर्फ दो CAPACITOR लगे हुए हैं, दो CAPACITOR, तो कैसे निकालोगे? For two cap for two capacitor, तो डायरेक्ट क्या फार्मूला होगा, one upon C equivalent equal to one upon C one plus one upon C two. इसको मल्टीप्लाई कर दोगे बेटा जी क्या आ जाएगा तुम्हारा, ये आ जाएगा C one plus C two upon C one into C two. But आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है सी इक्विवेलेंट, तो सी इक्विवेलेंट आपका आ जाएगा C one into C two upon क्या आएगा, C one plus C two. इसको आप लोग याद रखो क्योंकि डायरेक्ट आपको यूज करना होता है, तो बार बार आपको ये सब नहीं लिखना होगा। अगर तीन चार या पाँच आ गए साथ में आ गए सीरीज में कॉम्बिनेशन, तब तो आपको one upon C one, one upon C two, one upon C three करके आगे बढ़ना होगा। लेकिन अगर सिर्फ टू कैपेसिटर्स आपस में सीरीज में कंबाइन है तो C one into C two upon C one plus C three निकाल लोगे तो आ जाएगा, डायरेक्ट आ जाएगा सी, सी इक्विवेलेंट आ जाएगा, तो वहाँ से आप आगे बढ़ सकते हो। ठीक है बेटा जी, ये कॉन्सेप्ट आपने देखा। अगर मान लो कि आपको इक्वल कैपेसिटेंस दिया गया है ऐसे और ये सीरीज में, और आपका जो है एन कैपेसिटेंस आपके पास है, एन कैपेसिटेंस है और सबका क्या है कैपेसिटी, सी है, सी है, सी है, ऐसे। तो बेटा जी क्या होगा, सी इक्विवेलेंट क्या होगा, वन अपॉन सी इक्विवेलेंट क्या होगा, एन अपॉन सी होगा, टोटल नंबर अपॉन सी होगा क्योंकि सबका सेम सी है। तो अगर इसको निकालेंगे सी इक्विवेलेंट क्या होगा बेटा जी बताओ, सी इक्विवेलेंट आपका होगा सी बाई एन। तो अगर आपके पास एन आइडेंटिकल कैपेसिटर्स हैं, है ना, क्या है, एन आइडेंटिकल कैपेसिटर्स हैं आपके पास, एन आइडेंटिकल कैपेसिटर्स आपके पास हैं, तो जो उसका सी इक्विवेलेंट और सीरीज कॉम्बिनेशन है, जो उसका सी इक्विवेलेंट आएगा वो सी बाई एन करके आएगा। ठीक है ना, ये चीज़ आप याद रखना। और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर है, मैं पॉइंट आउट कर देता हूँ कि जब भी आपका सीरीज कॉम्बिनेशन होगा ऐसे, देखो मैं बता दूँ आपको, जब रेजिस्टेंस कॉम्बिनेशन होता है ऐसे, आप जानते होंगे ये आर वन है, ये are to है, ये आर थ्री है, जो यहाँ पर आर इक्विवेलेंट आता है वो आता है R one plus R two plus R three. इसका मतलब जो आर इक्विवेलेंट आएगा वो बड़ा होगा किससे, आर वन से बड़ा होगा, are to से बड़ा होगा, आर थ्री से बड़ा होगा, क्योंकि तीनों को सम करके मिला है ना। लेकिन CAPACITOR में इसका उल्टा होता है, तो CAPACITOR में अगर मान लो तीन अगर ऐसे आपको कॉम्बिनेशन दिए गए हैं, ये आपका सी वन, ये आपका सी टू है, ठीक है ना, तो यहाँ पर जो सी इक्विवेलेंट आएगा वो हमेशा छोटा होगा किससे, सी वन से और सी टू से, सी इक्विवेलेंट, क्योंकि क्या है उसका रेसिप्रोकल आ रहा है बेटा ना, तो इट इज़ ऑलवेज, यही लिखा है मैंने यहाँ पर कि इफेक्टिव रेजिस्टेंस इज ऑलवेज, ये effective resistance is always less than the minimum value of capacitance. मतलब इन दोनों में जिस, जिस कैपेसिटेंस की वैल्यू मिनिमम होगी उससे भी छोटा होगा। मतलब अगर मान लीजिए ये टू माइक्रोफैरेड है, ये थ्री माइक्रोफैरेड है, तो ये जो सी इक्विवेलेंट आएगा वो टू से छोटा आएगा, टू से छोटा आएगा तो इससे भी छोटा आएगा, ठीक है ना। ये कॉन्सेप्ट आप लोग याद रखना, ठीक है। तो अगर तीन कैपेसिटेंस आपस में सीरीज में कनेक्टेड हैं तो उनका भी डायरेक्ट फार्मूला हमने यहाँ पर पॉइंट आउट किया, उसको भी आप लोग देख लेना, ठीक है बेटा जी। अब बेटा हम लोग पढ़ेंगे, अ, parallel combination of the capacitors, ठीक है ना। कैसे होगा इसका कॉम्बिनेशन? अगर हम जितने भी हमारे पास कैपेसिटर्स हैं उनका जो लेफ्ट टर्मिनल है join together, right terminal join together, है ना, all the left terminal join together, अगर इनको हम एक साथ क्या करते हैं, ज्वाइन कर देते हैं ऐसे, लेफ्ट वाली प्लेट को एक साथ ज्वाइन कर देंगे, राइट वाली प्लेट को एक साथ ज्वाइन कर देंगे, और यहाँ से निकालेंगे एक टर्मिनल आपका ए होगा और ये टर्मिनल आपका बी होगा। तो ए और बी के अक्रॉस ये तीनों के तीनों आपस में पैरेलल होंगे, ठीक है ना, इसे बोलते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन। I think मेरी बात आप समझ गए। तो आप चाहते हैं कि आपने कहा कि सारे लेफ्ट वाली सारी की सारी प्लेट एक साथ ज्वाइंट हो गई, राइट वाली प्लेट एक साथ ज्वाइन हो गई, अब ये कॉम्बिनेशन अक्रॉस ए बी क्या बन गया, parallel combination of the capacitors, ठीक है ना। अब इसको क्या करना है, इसको रिड्यूस करके हमें चेंज करना किसमें है, हमें तीनों को ऐड करना है, इस तरीके से ऐड करना है कि हमारा जो रिजल्ट आए वो बन जाए सी इक्विवेलेंट। यही तो हमें निकालना है, ये निकालना हमारा सी इक्विवेलेंट, मतलब इनको तीनों को इस प्रकार से हमें कंबाइंड करना है, ग्रुपिंग करना है कि क्या बन जाए, सी इक्विवेलेंट बन जाए, उसी को हमें फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, आपने कहा कि सर इसको हम बैटरी से ज्वाइन कर देंगे ऐसे, और बैटरी के पोटेंशियल क्या आपका we potential है, तो बैटरी का अगर we potential है तो बैटरी जहाँ जहाँ वायर से कनेक्ट होगी पूरा का पूरा वो वी ही होगा। बैटरी वायर का पोटेंशियल हर जगह सेम होता है, ये, ये आपका वी होगा, और ये आपका अगर इधर मान लिया आपने जीरो तो ये आपका जीरो होगा, क्योंकि पोटें-, ये बैटरी यहाँ पर वी कहने का मतलब क्या होगा कि यहाँ वी वोल्टेज है पॉजिटिव, यहाँ जीरो वोल्टेज है, तो यहाँ पर वी है, यहाँ पर जीरो है, तो कितना डिफरेंस आएगा, जी वी का आएगा। तो इस वायर में जीरो वोल्टेज आप मान लेते हो, इसमें आप मान लेते हो वी वोल्टेज, तो डिफरेंस कितना आ गया वी। यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि अब जब पैरेलल कॉम्बिनेशन होगा तो जितने भी CAPACITOR होंगे सारे CAPACITOR के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम होने वाला है, क्योंकि इसके क्रॉस भी आपका वी होगा, इसके क्रॉस भी वी होगा, इसके क्रॉस भी वी होगा। क्यों? क्योंकि ये वायर से कनेक्टेड है। यहाँ भी वी हो, यहाँ वी होगा, यहाँ जीरो होगा, यहाँ वी होगा, यहाँ जीरो होगा, यहाँ वी होगा, यहाँ जीरो होगा। तो इन केस ऑफ, हम लोग यहाँ पॉइंट आउट कर ले तो बेटा हम लोग ने क्या किया, लिखा हमने in case of parallel combination of capacitors potential remain same in all capacitors. तो पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा। पहले वाले में सीरीज में क्या हो रहा था, चार्ज सेम हो रहा था, यहाँ पर पोटेंशियल सेम होगा। तो आपने कहा यहाँ पर वी वन होगा, यहाँ पर वी होगा, यहाँ पर वी होगा, यहाँ पर वी होगा, पोटेंशियल बैटरी सब पे सेम कर देगी, ठीक है ना। अब कॉन्सेप्ट क्या है कि बैटरी चार्ज को तोड़ेगी, निगेटिव वाली प्ले, निगेटिव, जब ये निगेटिव क्या करेगा, निगेटिव क्या करेगा, इधर से जो है कि चार्ज को तोड़ेगा, पॉजिटिव चार्ज को तोड़ करके इस साइड ट्रांसफर करेगा। तो इधर से क्या निकल के आएगा, मान लो इसने पॉजिटिव चार्ज यहाँ से तोड़ा और यहाँ से पॉजिटिव चार्ज इसने ट्रांसफ़र किया। अब जब पॉजिटिव चार्ज यहाँ से ट्रांसफ़र होगा तो यहाँ पर तीन ब्रांच आ गई ना, ठीक है ना। अब ये पॉजिटिव चार्ज जब इसके अंदर जाएगा तो तीनों ये डिवाइड हो जाएगा, इसमें इसमें मान लो इधर चला गया क्यू वन, इधर गया क्यू वन, इधर गया क्यू टू, इधर गया क्यू थ्री। ठीक है बेटा जी, I think मेरी बात समझ में आई बात। तो अगर इधर क्यू वन गया तो इधर से क्यू, क्यू वन निकला होगा, इधर से क्यू टू निकला होगा, इधर से क्यू थ्री निकला होगा। जब इसने बैटरी ने तोड़ा होगा ना चार्ज को, तो इधर से क्यू वन तोड़ लिया होगा, इधर से क्यू टू, और आप कहोगे sir Q one plus Q two plus Q three equal to capital Q होगा। ठीक है बेटा जी। अच्छा अब बताइए, जब यहाँ से यहाँ पर इसको इस, इस CAPACITOR पर क्यू वन गया तो इस पर आ गया प्लस क्यू वन चार्ज, इस पर क्यू टू गया तो इस पर आ गया प्लस क्यू टू चार्ज, इस पर क्यू थ्री आ गया तो इस पर आ गया प्लस क्यू थ्री चार्ज। देखो अच्छा, इसके जस्ट जो प्लेट लगी हुई है उस पर क्या आएगा, माइनस क्यू वन आएगा, इस पर क्या आएगा, माइनस क्यू टू आएगा, इस पर क्या आएगा, माइनस क्यू थ्री आएगा। तो आप देख रहे हो कि जितने भी कैपेसिटर्स हैं सारे के सारे CAPACITOR पर चार्जेज अलग-अलग हो गए। तो अगर आपका जो है कॉम्बिनेशन कैसा है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है, तो हर, क्या बोलते हैं कि हर कैपेसिटर्स पर चार्जेस अलग-अलग होंगे, बट जो है कि सबका पोटेंशियल सेम होगा। I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो। वैसे ये भी आप कंबाइन करोगे बैटरी, वही आप लोगे बैटरी, तो आप कहोगे सारा का सारा फिनोमिना बिल्कुल सेम होगा। यानी क्या करेगा, ये चार्ज यहाँ से क्यू तोड़ेगा वी बैटरी, और इसको चार्ज क्यू यहाँ ट्रांसफर करेगा, इस पर प्लस क्यू चार्ज आएगा, इस पर माइनस क्यू चार्ज आएगा, है ना। और यहाँ पर क्या है, वही तीन पे, वही प्लस क्यू जो है तीन पे हो रहा है डिस्ट्रीब्यूट, है कि नहीं बेटा जी। तो ये आपका हो गया पैरेलल कॉम्बिनेशन। चार्जेस कैसे आएँगे, बैटरी कैसे चार्ज को तोड़ के देगी, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब देखते हैं कि सी इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या आएगी in term of C one, C two और सी थ्री की। ठीक है बेटा जी। इसको देखने के लिए आप लोग वन, आपको पता है कि, अ, law of conservation of charge से क्या होगा, कैपिटल क्यू किसके बराबर है, कैपिटल क्यू बराबर किसके है, Q one, sorry sorry और Q one plus Q two और प्लस क्यू थ्री के बराबर है। है कि नहीं बेटा जी? देखो ध्यान से आप लोग, ठीक है ना। अच्छा, अब बताइए Q1 की वैल्यू क्या है? Q1 की वैल्यू कैसे निकालोगे? Q1 की वैल्यू निकालोगे क्योंकि इसका पोटेंशियल V है, इसका पोटेंशियल V है, इसका पोटेंशियल V है, तो Q1 क्या होगा? Q1 क्या होगा आपका? Q1 होगा C1 इंटू वी होगा। Q2 क्या होगा? C2 इंटू वी होगा। Q3 क्या होगा? C3 इंटू वी होगा। तो यहाँ रख सकते हैं हम लोग इन टर्म ऑफ कैपेसिटेंस, यहाँ C1 into V plus C two into V plus C three into V, ये तो Q one Q two Q three हो गया। और कैपिटल Q यहाँ से निकाल सकते हैं, कैपिटल Q कितना होगा? देखो यहाँ से वो होगा C इक्विवेलेंट, इसकी क्या है C, और इसका पोटेंशियल भी V होगा, ये होगा C इक्विवेलेंट इंटू V होगा, है ना, क्योंकि इसको इसमें ट्रांसफर किया है। तो आपने कहा Q कितना आ गया, C इक्विवेलेंट इंटू आ गया V इक्वल टू आ गया C one V plus C two V plus C three V. तो यहाँ से देखो V से V कट जाएगा बेटा जी, यहाँ पर आ गया आपका सीधे आ गया C इक्विवेलेंट आ गया C one plus C two plus C three, direct combine कर दिया। जैसा आपका रेजिस्टेंस में रिजल्ट आया था कि सीरीज कॉम्बिनेशन में, वैसे CAPACITOR में जो रिजल्ट आता है पैरेलल कॉम्बिनेशन में C one plus C two plus C three. I think सारे बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा जी। और जितने भी CAPACITOR होंगे उनको आप ऐड करते जाओगे, इसका मतलब जो सी इक्विवेलेंट होगा, जो सी इक्विवेलेंट होगा वो बड़ा होगा किससे, जो C one C two C three से बड़ा होगा, सी वन से भी बड़ा होगा, सी टू से भी बड़ा होगा और सी थ्री से बड़ा होगा, क्योंकि इसका सम करने के बाद आ रहा है सी इक्विवेलेंट। ठीक है बेटा जी, कोई डाउट है तो डिस्कस करना। ओके बेटा, अगर मान लो आपके पास क्या है, एन आइडेंटिकल कैपेसिटेंस है, क्या है एन, अगर आपके पास मान लो एन आइडेंटिकल कैपेसिटर्स है, है ना बेटा, तो क्या होगा आपका सी इक्विवेलेंट, डायरेक्ट सब कुछ सम करोगे तो एन इंटू क्या आएगा, सी आएगा। तो ये भी आप फार्मूला हमेशा याद रखोगे, आपको काम आएगा। ठीक है बेटा जी, इट इज़ इंपॉर्टेंट कि कैसे आपने सीरीज कॉम्बिनेशन देखा और कैसे आपने पैरेलल कॉम्बिनेशन देखा, इसके बारे में डिटेल मैंने यहाँ पॉइंट आउट किया है, वीडियो मैंने बनाई है, कोई डाउट होगा तो बेटा हमसे डिस्कस करना, ठीक है।